सो हेलो एवरीवन, आप सबका एक बहुत मेजर डाउट था कि भैया इस साल जो है NEET 2024 का एग्जाम एनएमसी करवाएगा तो पेपर क्या NCERT से बाहर से आएगा और आएगा तो कितना आएगा और कैसे उसको टैकल करना है। तो हर चीज को हम लोग डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और हर एक पॉइंट को कवर कर रहे होंगे। पहली चीज तो यार हमारा कल पेपर हुआ था परसों, कल उसका रिजल्ट आया, पूरी लिस्ट आई है जो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। टॉप तीन लोगों के नाम मैं बता रहा हूँ, अशरफुल था, अर्पिता थी और आकांक्षा, तीनों ने three sixty one, three sixty score किया और बाकी बच्चों ने काफी अच्छा थ्री फोर्टी, तीन सौ पचास काफी नंबर स्कोर किए, ठीक है। और इससे एक चीज साबित होती है कि पेपर कैसा भी है हम लोग हैंडल कर लेंगे। और पेपर अगर आपने देखा होगा एकदम बैलेंस था, उसमें क्वेश्चन भी थे स्टेटमेंट वाले, मैच द फॉलोइंग भी था और काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चन थे जो आपको NEET के लिए करने चाहिए। तो अगर अभी तक आपने टेस्ट अटेम्प्ट नहीं किया है तो आप जा सकते हो Atharva Aggarwal official ऐप पे, मैं लिंक दे दूंगा, जाइए बायो क्वेस्ट में, ComboQuest में और पेपर को अटेम्प्ट करके देखिए, या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको कंप्लीट पेपर मिल जाएगा, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म में, तो आप देख सकते हो, उसके बाद आप एनरोल कर सकते हो, राइट। तो हम क्या करने लगे बताऊंगा। पहले चीज तो यार एनएमसी करवा रहा है, अब पेपर NCERT बेस्ड होगा कि नहीं, देखो जितना मुझे लगता है कि पेपर कंप्लीटली NCERT बेस्ड होगा, ठीक है। हो सकता है कि NCERT बेस्ड करवा के कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन पूछे। अगर आपने देखा हो इस बार तो पेपर आया था मणिपुर वाला, फेज टू वाला, NEET 2023 का, उसमें कुछ क्वेश्चंस थे हम बेस्ड ऑन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, ठीक है, ऐसे कुछ सवाल थे, ठीक है। आपके कुछ क्वेश्चन डिफरेंट थे असर्शन रीजन वाले, तो हो सकता है आप एनएमसी करवाए थोड़ा एनालिटिकल हो, ठीक है, क्योंकि मोस्टली अभी <clears throat> फोकस कर रहे हैं प्रैक्टिकल नॉलेज पे। अभी आपने जस्ट नोटिस सुनी होगी कि NEET पीजी का एग्जाम भी जो है वो कैंसिल करवा दिया है, उसकी जगह पे नेक्स्ट एग्जाम आ चुका है, आज ही नोटिफिकेशन आया है और नेक्स्ट में भी मोस्टली प्रैक्टिकल नॉलेज टेस्ट की जाएगी, तो आपसे भी यही एक्सपेक्टेड है। तो पहली चीज पेपर NCERT से आएगा। सेकेंड चीज पेपर मोस्टली तुम्हारे चैप्टर से आएगा मॉडर्न वाले, जैसे कि क्या क्या है, biotechnology, molecular basis of inheritance, principles, वो सब मैं लिस्ट दे दूंगा, ठीक है, जहां से आते हुए आ रहा है उनका वेटेज और बढ़ेगा। थर्ड, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन थोड़े से आ सकते हैं, ठीक है, थोड़े हायर ऑर्डर थिंकिंग, जैसे कि फॉर एग्जांपल हायर ऑर्डर में क्या कहते हैं, सेल, सेल में, ठीक है, सेल में कि भाई अगर यहाँ पे ये फेज स्टॉप हो गया तो कितने सेल बनेंगे, तो ऐसे कुछ सवाल तुम्हारे बन सकते हैं जिनको मैं कवर करवाऊंगा, ठीक है। तो एक मैं सेक्शन निकालने वाला हूं जिसके अनाउंसमेंट परसों होने वाली है इन our mega launch, ठीक है। तो वहां पे मैं आपको एक नया सेक्शन दूंगा, higher order thinking questions in biology, higher order thinking questions in chemistry, और फिजिक्स में तो होता ही है, ठीक है। तो ये एक सेक्शन ऐड होगा। सेकेंड, असर्शन रीजन, ठीक है, मुझे ऐसा लगता है जैसे एनएमसी आएगा तो असर्शन रीजन जो एडिटेड क्वेश्चन हो गया, statement one two three four five six ऐसे वाले, तो वो क्वेश्चन बढ़ सकते हैं। तो एक सेक्शन हम लोग देने वाले होंगे असर्शन रीजन का, और लास्ट में उसी के अंदर मैं बायो क्वेस्ट के अंदर या आपके कॉम्बो जिन्होंने लिया सबके अंदर आपको लास्ट में जो क्रोनोलॉजिकल क्वेश्चन थे, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले, वो भी मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। तो वो आपकी सेक्शन ऐड होते रहेंगे, Test series है, क्वेश्चन बैंक सब कुछ है, ठीक है। तो अपने को क्या समझ में आया कि पहली चीज तो है टेस्ट अपने को देना है, ठीक है। सेकेंड चीज, पेपर NCERT बेस्ड होगा, और अगर कुछ बाहर से आएगा, ध्यान से सुनना मैं क्या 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 करने वाला हूँ, ठीक है। जो पॉइंट्स पिछले पंद्रह बीस साल में आए हैं बाहर से, ठीक है, पंद्रह साल मान लो, दस साल पकड़ लो, दो हजार दस ग्यारह से तुम <clears throat> जो पेपर में से आए हैं बाहर से क्वेश्चन, कुछ कुछ ही आया है, एक दो सवाल, तो कहीं ना कहीं उनके अराउंड ही थियोरी होगी, ठीक है, उनके अराउंड ही कुछ क्वेश्चन आए तो बाहर से आ सकते हैं एक आध सवाल, वैसे नहीं आएगा, ठीक है। हो सकता है कि सौ में से सौ सवाल NCERT से आए, बट अगर नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट भी सवाल NCERT से आए और दो तीन नहीं आए तो उसको अपने को पूरा कवर करना है, क्योंकि अपने को थ्री सिक्सटी स्कोर करना है। तो जो एक दो क्वेश्चन है उनके लिए मैं पीडीएफ बनवा के, ठीक है, उन क्वेश्चंस के जो पिछले कुछ सालों में आए हैं वो मैं आपको शेयर करवा दूंगा, ठीक है। तो आप उन सवालों को भी करके आना जो हो सकता है कि आ जाए बट आउट ऑफ NCERT हो एक आध दो सवाल, जैसे अर्थवर्म से हो गया, तो ऐसे कुछ सवाल मैं आपको दे दूंगा प्रैक्टिस के लिए, राइट। तो अपना ये एक स्ट्रेटेजी होगी कि अपन थोड़ा सा आउट ऑफ NCERT पढ़ेंगे नहीं, बट कुछ सवाल लगाएंगे जरूर, ठीक है। तो कंप्लीट फोकस NCERT पे होना चाहिए। इसके अलावा असर्शन रीजन को बहुत अच्छे से करने वाले होंगे अपन, ठीक है, मैं ही करवाऊंगा। थर्ड चीज हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस को मैं करवाऊंगा ताकि तीन सौ साठ किसी बच्चे का ना छूटे, राइट। तो ये कुछ चीजें अपन ध्यान रखने वाले होंगे। और भी चीजें बताऊंगा, बायोलॉजी मेमोरी बूस्टर से ये सब चीजें आएंगी आगे धीरे धीरे, बट ये <clears throat> ओवरऑल था। और पेपर NCERT से आएगा, डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो NCERT को सही से पढ़ो, एक एक लाइन पढ़ो, वर्ड टू वर्ड पढ़ो, कंसेप्ट पे फोकस करो, बस प्योर रोट लर्निंग मत जाओ। अगर कहीं पूछा है कि पराइटल प्रेजेंटेशन, तो बस एग्जाम्पल मत रटो, पराइटल होता क्या है, फ्री सेंटर को फ्री सेंट्रल क्यों कहते हैं, ठीक है, मार्जिनल को मार्जिनल क्यों कहते हैं, ये इन चीजों पर फोकस करो तभी नंबर तुम्हारे आएंगे, राइट। और कैसे करना है, क्या करना है, हम लोग in our mentor session discuss करने वाले होंगे, ठीक है। तो दैट्स इट। तो टेंशन मत लो, जहां से पढ़ रहे हो, जिस कोचिंग से पढ़ रहे हो, पढ़ते रहो। अपने टेस्ट चल रहे हैं वो टेस्ट देते रहो, क्योंकि उन टेस्ट का मतलब बहुत ज्यादा है। क्योंकि मैं बता रहा हूँ नाइन्टी नाइन परसेंट पेपर यही से रिपीट होगा, क्योंकि हम क्वेश्चन स्टैंडर्ड बना रहे हैं एकदम NEET लेवल के, ठीक है, जो आपके फंसेंगे ही फंसेंगे, और आप देखना जरूर, ठीक है। तो एक बार जाके टेस्ट चेक कर लेना। बाकी मिलते हैं ठीक है बहुत जल्द। और thank you for watching this video. अब तो डाउट क्लियर है, टेंशन मत लो, पेपर NCERT से ही होगा और NCERT से ही आएगा, ठीक है। All the best and bye bye.